तो आज हम लेकर क्या हैं एक और टॉपिक जो कि हमारा है लीनियर ओपरेटर और यह जो टॉपिक है यह हमारा फंक्षन एनलेस्ट डैटीड टॉपिक ठीक है अब इसमें हम आपको इसकी डेफिनिशन बताने वाले कि इसकी डेफिनिशन क्या होती है ठीक है अगर इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ऐसे ओल्ट आप चा क्या होते हैं ठीक है अब यह कि है वो linear operator हमारा तब होता है कि जब वो इन दो condition को क्या करेगा satisfy करेगा अगर वो इन दो condition को क्या करेगा satisfy करेगा तो वो हमारा क्या होगा linear operator ठीक है तो पहली condition देखते हैं क्या है हमारा है the domain dt of t कोई domain है वो भी किसका है t का is a vector space किसी vector space t का and the range हमारी क्या है range rt किसी जो हमारे टी हमारा operator है उसकी क्या है range lies करें इन दा vector space कोई हमारे पास vector space हो उसमें क्या है domain में domain और range क्या है किसमें किसी भी एक vector space में क्या है like रहने कि आये over the same field कि वहाँ पर क्या हो same field हो ठीक है same field का मतलब कि आगर वहाँ पर क्या हो यह दोनों ही क्या हो same field के अंदर होने चाहिए ऐसा ना हो कि एक real में है और एक complex में ऐसा ना हो दोनों क्या हो same field में हो domain और range भी ठीक है किसी vector space की यह लिखा है आपर दोनों की जो domain है उसकी भी और जो रेंज है किसी भी vector space की वह क्या हो एक फिल्ड में हो और इसकी दूसरी condition यह पहली condition होगी दूसरी condition for all xy belongs करें dt एनिक डुमेन में एड़ सकेलर अलफा तो वहाँ पर क्या होगा कि t bracket में x plus y बराबर होगा tx plus ty के ठीक है और जो दूसरा है यह तो addition वाली होगी और यह तूसरी अगली है multiplication वाली कि t alpha x नहीं कोई भी scalar हो अब वह बराबर होगा इसके alpha tx के किसके बराबर होगा alpha tx के ठीक है और जो यहाँ यहाँ पर यहाँ यहाँ पर यहाँ यहाँ पर जो हमारा वह वह होगी क्या कहते है उसको फिल्ड होगी वह वहाँ पर सेम ही होनी चाहिए यह अगर complex में तो दोनों साइट complex होने चाहिए real में है तो दोनों साइट real में होने चाहिए ठीक है अगर इन दो कंडिशन को satisfy करेगा तो हमारा क्या हुआ linear operator ठीक है तो यह इसकी definition थी तो वह मैंने इस वीडियो में बता दिये और अगर इससे कि और भी topics चाहते हो तो आप हमारे चैनल को subscribe कर सकते हैं हम मिलते हैं आपको next वीडियो में तब तक आप वीडियो को watch करें